चिल्ड्रन, अगर आप क्लास नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ या ट्वेल्थ में हो, चाहे cbse बोर्ड में हो, आईसीएसई बोर्ड में हो, यूपी बोर्ड में हो, किसी भी बोर्ड में हो, थंबनेल आपने देख लिया है, आपको मौका मिल रहा है ये सारे प्राइजेस जीतने का जो आपकी स्क्रीन पे हैं। Yes children, you heard me very right, free of cost. एक छोटा सा टेस्ट देना है, कुछ भी आपको लिखना नहीं है, एक क्वेश्चन होगा, उसके चार ऑप्शन होंगे, आपको बस टिक लगाना है। हो सकता है तुम्हारी किस्मत खुल जाए। तो चिल्ड्रन, ये मैं बात कर रहा हूं बेसिकली, वैसे तो ये टेस्ट टेंथ और ट्वेल्थ के उन बच्चों के लिए है जो इस बार Term 2 Exam देने वाले हैं, लेकिन अभी-अभी अगर तुम नाइन्थ से टेंथ में गए हो या इलेवेंथ से ट्वेल्थ में गए हो तो भी मैं चाहता हूं तुम इस टेस्ट को दो। और अगर कोई बच्चा एट्थ से नाइन्थ में गया है, ठीक है, अभी इस साल, अगर वो भी इस टेस्ट को देना चाहता है तो वो भी दे सकता है। वहां पे आप अपनी क्लास टेंथ डाल दिएगा, और अगर इलेवेंथ वाले तो खैर ट्वेल्थ में ही है। तो सर करना क्या है सर, हमें ये वाले प्राइजेस जीतने के लिए सर हमें कौन-कौन से रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे? चिल्ड्रन, ये टेस्ट तीन दिन होगा, तेईस, चौबीस, पच्चीस, यानी तुम्हें तीन मौके मिल रहे हैं, तीन मौके मिल रहे हैं ये प्राइजेस जीतने के, स्कॉलरशिप जीतने के लिए। तेईस अप्रैल, चौबीस अप्रैल और पच्चीस अप्रैल। टाइम रहेगा शाम के पांच बजे। सर अब ये बताओ हमें करना क्या है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, वहां पे आपका नाम, क्लास, फोन नंबर और ईमेल एड्रेस डाल देना है। जब इतना काम हो जाएगा, क्या अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लिया आपने प्ले स्टोर से, वहां पे आपका नाम, क्लास, फोन नंबर और ईमेल एड्रेस डाल दिया। इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस लिंक पे जाना है, क्लिक करना है और एनरोल करना है। ठीक है, अगर आप क्लास टेंथ वाला टेस्ट देना चाहते हो तो अपनी क्लास फिल करना क्लास टेंथ, अगर आप क्लास ट्वेल्थ वाला देना चाहते हो तो वहां पे क्लास फिल करना क्लास ट्वेल्थ। एनरोल करते टाइम वो आपसे कोड मांगेगा और कोड डाल देना लखन जीरो टू। जिनका एनरोल हो जाए वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना सर मेरा एनरोल हो गया है। जिनका एनरोल हो पा-, हो जाएगा केवल वो ही बच्चे टेस्ट दे पाएंगे। कुछ बच्चे एनरोल कर लेते हैं लेकिन टेस्ट के टाइम पे भूल जाते हैं, तो चिल्ड्रन भूलना मत, कहीं पे आप लिख के रख लेना। अब मैं आपको पूरा शेड्यूल बता देता हूं। पहले शेड्यूल बता रहा हूं आपको क्लास टेंथ का। क्लास टेंथ का जो पहला टेस्ट है वो होगा साइंस का। एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, बस एक क्वेश्चन उसके चार ऑप्शन, आपको बस टिक करना रहेगा। ठीक है, तेईस तारीख को साइंस का टेस्ट है, चौबीस तारीख को मैथ्स का टेस्ट है और पच्चीस तारीख को इंग्लिश। तेईस, चौबीस, पच्चीस, साइंस, मैथ्स, इंग्लिश, और टाइम है शाम का पांच बजे। अब मैं चिल्ड्रन बात करूंगा क्लास ट्वेल्थ की। जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ के लिए देना चाहते हैं उनके भी टाइमिंग यही रहेगी और डेट भी यही रहेगी, तेईस, चौबीस, पच्चीस।
लेकिन जो पहला टेस्ट है ट्वेल्थ वालों का वो होगा, वो होगा फिजिक्स का, ठीक है, पाँच बजे। दूसरा जो टेस्ट होगा वो होगा बायो और मैथ्स। जिनके पास बायो है वो बायो का देंगे और जिनके पास मैथ्स है वो मैथ्स का देंगे, ठीक है, तेईस तारीख को। लेकिन एक छोटा सा कैच है कि जो बायो वाला टेस्ट है वो दो बजे होगा, तेईस सॉरी चौबीस तारीख को दो बजे और सारे टेस्ट। और पच्चीस तारीख को आपका जो टेस्ट होगा बायो आ, इनका क्या नाम है ट्वेल्थ वालों का, वो होगा केमिस्ट्री का, ठीक है। आई होप मैंने सारी चीजें आपको क्लियर कर दी हैं। सर ये बताओ कि हमारा टेस्ट कहाँ पे होगा? ऐप के, अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे। सर अगर मेरा कोई प्राइज या मेरी कोई स्कॉलरशिप निकलती है, जो मैं प्राइज जीतता हूँ, वो आपको आपके ईमेल एड्रेस पे बताया जाएगा। सो चिल्ड्रन आज ही एनरोल कर लो, बाद में मत कहना बताया नहीं था। अब आपको कुछ दिखा रहा हूं कि कैसे आपको वो डिटेल्स फिल करनी है, ये भी देख लो। तो चिल्ड्रन आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर इस तरह का एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे, ये मैंने लिंक पे क्लिक कर दिया, ये इस तरह से ओपन हो जाएगा, जैसे ये ओपन हो रहा है, ठीक है। ये इमर्ज है, अनअकैडमी इमर्ज। अब यहाँ पे ये आपसे मांग रहा है फ़ोन नंबर, यहाँ पे आप डाल लेंगे और एनरोल करेंगे। अब मैं आपको इसके नीचे ले चलता हूँ। जब मैं आपको इसके नीचे आप थोड़ा सा ऐसे देखोगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। एक ये देख रहे हो cbse Class 10th और दूसरी तरफ क्लास ट्वेल्थ। तो अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो तो, तो ये आपको ये ऑलरेडी कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये दिखा रहा है आपको तेईस तारीख को पाँच बजे से छः बजे तक साइंस का टेस्ट है और चौबीस तारीख को मैथ्स का बेसिक का भी, कुछ के पास बेसिक है और कुछ के पास स्टैंडर्ड है, वो पाँच बजे ही होगा। और छः बजे और, और पच्चीस तारीख को होगा आपका इंग्लिश का। अब सपोज आप कहते हो नहीं सर हम तो क्लास ट्वेल्थ वाला दे रहे हैं, तो आपको ऊपर यहाँ क्लिक करना है, ये आपने क्लिक किया और अब ये आपको दिखाएगा क्लास ट्वेल्थ का। ये देखो तेईस तारीख को है फिजिक्स का टेस्ट पाँच बजे, और चौबीस तारीख को अगर आपके पास बायो है तो बायो का टेस्ट है, लेकिन ये याद रखना बायो का टेस्ट दो से तीन है। अगर आपके पास बायो नहीं है मैथ्स है, तो ये वाला टेस्ट होने वाला है चौबीस तारीख को पाँच से छः, और पच्चीस तारीख को जो टेस्ट होगा चिल्ड्रन वो आपका होगा केमिस्ट्री का सबका। तो चिल्ड्रन जिसका भी एनरोल हो जाए वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, सर मेरा एनरोल हो गया और कोड है लखन जीरो टू।